प्रेट सौधन प्रेट पैर न उठाना भी शिर्फ हाथ उठाना है प्रेट सलुट आथ सिदा करौ इसको बोला भी इना मेने हाथ न उठाना है शिर्फ ये आत उठाना है बस डन, शलुट, डन, प्रेट विश्राम, प्रेट साधन, प्रेट विश्राम, सिक्रूटी गाट और सुपर्वाइजर इस बात का ध्यान रखे, जब भी कलाटेक्स यूनिट 64 के अंदर चौशट नंबर में दूटी पर आते हो, तो सबसे पहले अपना यूनिफार्म धुलाई किया हो, प्रेश किया हो, और सिप्टी शू के उपर कपड़ा या पॉलिस किया हो, कोई भी सिक्रूटी गाट और सुपर्वाइजर गंदा अपने कर्तवे के दौरान, अपनी दूटी के दौरान, आपका दूटी का समय है साथ बजे, आपको 6 बच के 45 मीट के उपर प्रोपर यूनिफार्म के साथ आपको कलाटेक्स यूनिट 64 के अंदर आपको आना है, 15 मीट पहले आईए आप अपनी जहाद दूटी लगी है, उ और चार्ज देना भी है, इसलिए आप 15 मीट पहले आओ, अपनी दूटी पोस का मौईना करो, पैट्रूलिंग करो, गस्त लगाओ, चेक करो, राण मारो, और ये देखो कि आपकी दूटी के अंदर कोई हपीस का ताला या खिड की दर्वाजा खुला नहीं रहना चाहिए, आपकी जहाद दूटी लगी है, उस एरिया के अंदर कोई भी इस्टोर का खिड की ताला दर्वाजा खुला नहीं रहना चाहिए, बहार में जो भी सामान है, बहार में जो भी सामाने कलर टेक्स इनिस 64 का उसकी जवाबदारी सिक्रूटी डिपार्मेंट की होती है, इसलिए अपने कर्तवे के दौरान, अपनी दूटी के दौरान, सिक्रूटी गाड और सुपरवाईजर परोपर तरीके से चार्ज लेगा और चार्ज देगा, हैंड का ध्यान रखे, बिना चार्ज लिये हुए दूटी पर कभी मत चड़ो, बिना चार्ज लिये हुए दूटी पर कभी नहीं चड़ना है, कोई भी घटना या दुर घटना घटी हो, तो आपके माथे आ सकती है, आपकी जवाबदारी बन सकती है, आपकी रिस्पंसिबल्टी बन सकती है, इसलिए आप अपने स्वयम प्रोपर तरीके से आपको चार्ज लेना है, हैंडिंग टेकिंग लेना है, आपकी जरासी लापरवाई, आपकी जरासी निगलेजंसी, आपकी जरासी बहमानी से आपके उपर बहुत बड़ी संकट हो सकता है, इसलिए कोई भी गटना या दुर गटना रोकने के लिए उसको सुरक्षा करना हमारा करतवे है, तो हम बारिकी से अपने दूटी पौश का मौईना करते हुए, चार्ज हैंडिंग टेकिंग लेना है, और चार्ज सही सलामत आपको देना है, डे वाला नाइट से लेगा,